हेलो एवरीवन, काफ़ी रात को ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ क्योंकि मैं खुद कोई ट्रेड कर रहा था और अपने कुछ काम कर रहा था, बाहर था। बट ये वीडियो बहुत ज़रूरी है, बहुत मज़ेदार है। काफ़ी सारे Forex पेयर देखने मिलेंगे, बट उससे ज़्यादा ज़रूरी डॉलर इंडेक्स का एनालिसिस और डाउ जोन्स यानी कि stockmarket का एनालिसिस, क्योंकि <coughs> 15 अगस्त से मार्केट बंद है। मार्केट एनालिसिस मैं कल शाम को डालूंगा डाउ जोन्स को थोड़ा सा देखने के बाद, क्योंकि मेरे को ऐसा लग रहा है there there will there might be a shift. चलो स्टार्ट करते हैं। चाहे stockmarket करते हो तो भी वीडियो काम आएगा और Forex वाले तो पक्का काम आएगा आएगा। सबसे पहले दिखाता हूँ मेरे को वो ट्रेड जो मैंने लिया, जो मैंने अभी बड़ी क्वांटिटी में तो छोटी क्वांटिटी में ट्रेड लिया था। This was the trade. ये ट्रेड कैसे काम किया? It was a double bottom, double bottom पे एक मॉर्निंग स्टार जैसा स्ट्रक्चर बन रहा है। लॉन्ग विक रिजेक्शन के साथ एंट्री कर जाना है। स्टॉप लॉस इस कैंडल के नीचे डाल देना है, बहुत लंबा नहीं रख सकते। और टारगेट ऑब्वियसली बात है कोई इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पे टारगेट रखना है। वो टच हुआ, नो ग्रीड, एग्जिटेड कि और जहां जाना जाएगा, तो ग्रेट ट्रेड। ओके, अब बात करते हैं stockmarket की। मैंने आपके लिए मैंने आपके लिए ये इतनी सारी चीजें चूज कर रखी हैं आपको देने के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं उसके पहले stockmarket के डाउ जोन्स है। निफ्टी बंद है, नहीं तो हमको कल सुबह मालूम चल जाता, बट अब निफ्टी बंद है तो अपन को एक्चुअली मालूम चलेगा कल जब डाउ जोन्स गैप अप खुलेगा। गैप अप खुलेगा इस एरिया में, ये एरिया में अगर गैप अप खुलेगा तो वहां पे बहुत बड़ा सप्लाई जोन है और मार्केट काफी ओवर स्ट्रेच्ड है। अगर मार्केट वहां से एक पुल बैक लेता है, रिवर्सल लेता है, यानी कि अगर डाउ जोन्स नीचे जाता है, डॉलर इंडेक्स में breakout, dollar index flag and pole बना के बैठे डेली टाइम फ्रेम पे और एक छोटा सा मॉर्निंग स्टार जैसा बनाने की कोशिश कर, अगर बन गया एक भी ग्रीन कैंडल तो ये बुलिश हो जाएगा। अब ये बुलिश होगा तो stockmarket में काफी एक सेल प्रेशर कुछ समय के लिए आ सकता है। ट्रेंड तो स्ट्रांग है, पता है हम सबको, बट एक पुल बैक ड्यू है। तो डॉलर इंडेक्स को देखते रहेंगे, क्या ये ग्रीन कैंडल देता है तो ये फ्लैग एंड पोल ब्रेकआउट होगा, ब्रेकआउट एंड रीटेस्ट भी होगा, दो चीजें होंगी। और इसको लेकर के अपन Forex मार्केट में काम कर सकते हैं, ठीक है। तो Forex मार्केट में काम करने के लिए मैं आपको कुछ पेयर्स देता हूँ। वैसे बताता हूँ, अगर आप कोई ट्रेड करना है तो मैंने अभी EXNESS का टर्मिनल यूज किया, अल्टीमेट इजी एम टी फाइव में यूज कर रहा हूँ मैं। अकाउंट ओपन करवा लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Send your ID to forex at boomingbulls dot com. अपनी EXNESS में आईडी खुलवाने का, सीएमएस प्राइम में भी खुलवा सकते हो, आपको बड़ा कैपिटल डालना दो क्योंकि क्योंकि वहां पे सपोर्ट क्या फोन पे बात हो जाती है, EXNESS में ईमेल के थ्रू होती है। एनीवेज चलो स्टार्ट करते हैं आज का एनालिसिस। न्यूजीलैंड कैनेडियन डॉलर, ठीक है। इसमें क्या है, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक डबल टॉप जैसा, ट्रिपल टॉप जैसा एक स्ट्रक्चर बन रहा है। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल है। अगला जो अगला जो जोन है वो यहाँ पे है। चलो तो यहाँ पे आ जाते हैं। देख लिया हमने कि हम लोग एक इंपॉर्टेंट, हमें ऐसे स्टॉक्स या पेयर्स ढूंढने हैं जो हमेशा किसी इंपॉर्टेंट लेवल्स पे, तो एक इंपॉर्टेंट लेवल पे दिख रहा है मेरे को, तो ठीक है। Any breakout that will happen above this level, ठीक है, इसके ऊपर तो हमारे लिए एक बुलिश टारगेट बनता है। मार्केट ओपन भी हो चुका है, बहुत अच्छी बात है। मैं इसको एक घंटे के टाइम फ्रेम पे लाऊंगा और दिखाऊंगा कि यहाँ पे ये कुछ इस तरीके का पैटर्न भी बना रहा है, ठीक है। इसको ऐसे बना दो, ऐसे बना दो, ठीक है। This is again a pattern over here. तो जो इस पैटर्न का भी ब्रेकआउट होगा, अगर डाउन साइड होता है तो ये टारगेट बहुत छोटा, स्कैल्पिंग, स्कैल्पिंग तो नहीं बोलूँगा, अगर ये लेवल ब्रेकडाउन होता है ना तो क्विक टारगेट अपन को एक बन सकता है, और अगर ये भी ब्रेक हो गया तो आप बहुत अच्छा टारगेट आपको मिलेगा, दैट इज दिस। तो देखना अपन को, is it breaching this level, तो ये टारगेट, दिस लेवल तो ये टारगेट, ये भी टूटेगा तो फाइनल टारगेट सेल साइड ये रहेगा। अपसाइड की बात करते हैं, अपसाइड ब्रेकआउट देना कोई बड़ी बात नहीं होगी। अगर आप आओगे देखोगे इसके पहले क्लोजिंग बेसिस पे, क्लोजिंग बेसिस पे तो मार्केट ने इसके ऊपर कभी क्लोजिंग दी नहीं है, ठीक है। तो बस अपन इस लेवल को अपना एक रेजिस्टेंस लेवल, इनफैक्ट मैं तो कहता हूँ इस लेवल को मान लेते हैं, विक के हिसाब से काम कर लेते हैं एक बार, क्योंकि मार्केट अभी ओपन हुआ है, हो सकता है वॉलेटाइल हो, आपको टच करके वापस आ जाए। तो इसके ऊपर point eight two six seven seven के ऊपर point eight three two two four could be a good trade, ठीक है। ये लॉन्ग साइड के लिए। तो न्यूजीलैंड कैनेडियन डॉलर हो गया। अब अगला पेयर चलते हैं न्यूजीलैंड यूएस डॉलर है। यहाँ पे क्या है, अगर मैं दूर लेके जाऊँगा तो यहाँ पे स्कोप है अपसाइड ब्रेकआउट का, ठीक है, अपसाइड ब्रेकआउट का स्कोप है, ठीक है। वो अपसाइड जाएगा इसके पहला तो ये भी अपसाइड जाएगा। और यहाँ पे एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न है, अगर ये ब्रेकआउट करता है ऊपर की तरफ, सस्टेन करता है तो अच्छा टारगेट मिल सकता है। अगर ये ब्रेकआउट करता है इस लेवल को point six four two three four को, तो मिनिमम स्कैल्पिंग जैसा टारगेट, छोटा टारगेट ये मिल सकता है, और ये भी ब्रेक हो गया तो ये मिल सकता है। दोनों में एक जैसे सिचुएशंस होंगी, तो आपको जो पसंद हो, यूएस एनजीडी यूएस डॉलर तो यूएस डॉलर, कैनेडियन डॉलर तो कैनेडियन डॉलर पे काम कर सकता है। अब आते हैं यूरो यूएसडी पे। यूरो यूएसडी एक घंटे के टाइम फ्रेम पे नहीं, मैं चार घंटे पे दिखा दूं एक बार पहले कि यहाँ पे ना आ, काफी इंपॉर्टेंट जोन होगा, इसलिए ब्रेक करके अंदर घुस गया, बट वापस क्लोजिंग दे दिया, रीटेस्ट करने आया है। अभी रीटेस्ट में फेल हो जाएगा अगर, तो बस आपको मालूम है ये इस ट्रेंड लाइन को तोड़ेगा, ठीक है। एक घंटे के टाइम फ्रेम पे वापस आता हूँ, एक घंटे के टाइम फ्रेम वापस आता हूँ, ये इस ट्रेंड लाइन को तोड़ेगा, पावर के साथ रीटेस्ट वीटेस्ट करेगा, ये हमारा फाइनल टारगेट बनेगा। फाइनल टारगेट बोल रहा हूँ, बीच में आप एक टारगेट और बना लो, बीच में फिफ्टी परसेंट के आसपास यहाँ पे ये लेवल को आप एक बार और टारगेट बना सकते हो, इस लेवल को। तो these are the two targets level for you. अगर ये तोड़ देता है, रीटेस्ट को फेल हो जाता है, नीचे आता है, तो ये दो टारगेट लेवल्स आपके लिए बहुत अच्छे हैं। और अगर ये यहाँ पे बच जाता है तो बस again will see breakout up till this point. Okay, so this is a great trade, euro USD बहुत जेनरिक पेयर है। अब आते हैं Australian Swiss dollar, Swiss franc. यहाँ पे क्या सिंपल मेरा फेवरेट पैटर्न जो है वो बना हुआ है, दिख रहा है मुझे कि मार्केट एक सब नीचे जाने की कोशिश किया, जा नहीं पाया, गया तो सस्टेन नहीं कर पाया, नीचे वापस आ गया, फिर डबल बॉटम बना के proper inverted head and shoulder बना के एकदम इंपॉर्टेंट लेवल पे है। तो अगर यहाँ पे ब्रेकआउट आता है तो एक बहुत लंबे समय तक के लिए आप ट्रेड ले सकते हो, होल्ड कर सकते हो। लेवल्स की बात करोगे तो देखो कितना कितने कितने सारे लेवल्स हैं आपके लिए। तो I want you to do your own research on this, but फिर भी मेरे से पूछोगे तो पहला टारगेट अपन ये बना सकते हैं, दूसरा टारगेट ये बना सकते हैं। ये एक बहुत लंबा स्विंग ट्रेड है, ये छोटे जो टाइम फ्रेम ट्रेडर्स हो ना वो इसको मत देखना, इसके बाद, बाद वाला भी मत देखना। इसके पहले जो बताए वो बहुत क्विक क्विक ट्रेड हो सकते हैं, बट ये तो बहुत समय लगेगा इसे, इसे ब्रेकआउट करके बहुत साइडवेज जाके फिर ये लगेगा पंद्रह बीस दिन वाला ट्रेड। तो इसे स्विंग ट्रेड देख लेना, सेल साइड के लिए कुछ भी नहीं बोलूंगा क्योंकि सेल करोगे फिर support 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 कोई मतलब नहीं। तो ये बाय साइड के लिए अच्छा ट्रेड है अगर आता है तो। लास्ट में बहुत लंबा स्विंग ट्रेड, क्योंकि कई लोग शायद स्विंग ट्रेडर्स भी हैं मेरे ऑडियंस में। अब देखो इस क्या डेली टाइम में क्या सपोर्ट पे आया हुआ है, दूर ले जाऊंगा आपको तो ओके ओके उतना दूर ले जाने की जरूरत नहीं मिला, यहीं पे मिल गया मेरे को वो सपोर्ट। तो मैं यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम पे हूँ, तो अपन को देखना अगर पिछले बार जैसा होता है ग्रीन कैंडल बनती है ओके और इसको तोड़ती है, मतलब इस पॉइंट को तोड़ती है, तो यहाँ पे एक ब्रेकआउट मैं मानूंगा। और फिर अपन एक किसी भी ग्रीन कैंडल, जैसे एक ग्रीन कैंडल मिली कि वो रिटेस्ट करके ऊपर जा रहा है, लॉन्ग जा सकते हैं, अच्छा स्कोप मिलेगा, ठीक है। तो ये आपके लिए पहला टारगेट, ये, ये ब्रेकआउट होगा तो आप लॉन्ग जाओ, ये पहला टारगेट बनाओ, ये दूसरा बनाओ, ये तीसरा बनाओ, ऐसे करके काम कर सकते हो। और अगर ब्रेकडाउन करते हो तो शॉर्ट मत करो, रीटेस्ट का वेट करो। अगर यहाँ पे ये रीटेस्ट कर देगा, ऐसे करेगा ना, तो आप शॉर्ट भी कर सकते हो, क्योंकि क्या है बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, ये करेंसी है, बहुत हैवी फ्लक्चुएशन होता नहीं सपोर्ट से। जो डेली टाइम फ्रेम के सपोर्ट होते हैं उस पर आके वो डेली बोलूं वीकली बोलूं, देखो दोनों में देखेगा आपको। यहाँ तो देखो ओके डेली पे वीकली पे तो बहुत अच्छा किया आपके सामने कर लिया, मैंने देखा नहीं था, ब्रीच हो चुका है। तो मैं अपना अब, अब मैं मतलब वीकली पे तोड़ चुका है बॉडी, और बॉडी हमेशा इंपॉर्टेंट होती है, तो अपन का दोनों साइड ट्रेड कर सकते हैं। अप साइड को तो बता दिया, डाउन साइड का बता रहा हूँ, तोड़ता है पक्का रिटेस्ट करने आएगा, करेंसी है, जहां रिटेस्ट किया आप इसे शॉर्ट करो, ये आपको बहुत अच्छे टारगेट दे सकता है। ओके जा चुका है दो हज़ार सत्रह में, तो ये आपका टारगेट बन सकता है ये वाला। तो आई होप ये भी एक स्विंग ट्रेड आपको अच्छा लगा जो वीकली पे तोड़ चुका है एक लेवल को। लास्ट गोल्ड, गोल्ड का एनालिसिस करते हैं। गोल्ड रिटेस्ट करने आ रहे हैं, डाउनवर्ड्स, डाउनवर्ड लेवल्स को तोड़ के गोल्ड यहाँ पे, ये देखो डाउनवर्ड लेवल्स को तोड़ के गोल्ड यहाँ पे वापस से V shape recovery, inverted head and shoulder breakout करके आ रहा है। ये देखो अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स को टेस्ट करने के लिए, और यहाँ पे ये पैटर्न बना रहा है असेंडिंग ट्रायंगल जैसा ही। देखो दिख रहा है आपको, it's making a pattern like ascending triangle, basically ascending triangle जैसा ही है, और एक चैनल के अंदर भी है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल है अठारह सौ तेरह, अगर ये इसको ब्रेक करके ऊपर जाता है तो फिर ये बुलिश हो सकता है, और हमको ना लगभग लगभग एटीन, पहला सेफ साइड एटीन फिफ्टी सिक्स तक का टारगेट अपन को गोल्ड में मिल सकता है, बट वो इस एरिया में कैसा बिहेव करेगा अठारह सौ तेरह, अपन को ये चेक करना है। दूसरी बात, सेल तो अभी तभी कर पाएंगे जब, जब यू नो ये एग्जैक्टली ये एटीन, सेवनटीन एटी फोर टूटेगा, ये स्कैल्पिंग छोटा ट्रेड रहेगा, सेवनटीन एटी फोर से सेवनटीन फिफ्टी फाइव पहला टारगेट, फिर यहाँ से बुलिश हो सकता है। तो ये दो इंपॉर्टेंट लेवल देखना सेल करने के लिए। और हम्म, बाकी फिर टारगेट 1717। तो these are the levels for gold. Crude oil में मुझे कुछ समझ में आया नहीं एग्जैक्टली, मैं लेवल्स मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा, चौपी लग रहा है, अजीब लग रहा है, तो मैंने उसे कवर किया नहीं, ठीक है। तो अब आपको मजा आया तो लाइक कर देना वीडियो सारे Forex वाले। सॉरी यार लेट हो गया, बट मैं जानता हूँ जिन लोग अभी ट्रेड कर रहे होते हैं, जिनको अभी मेरे वीडियो की जरूरत है तो जगे होंगे, देख लेंगे। जो कल ट्रेड करते हैं वो कल सुबह देख लेंगे, है ना। तो I hope it makes sense. And market analysis का वीडियो मैं कल बना दूंगा। और चलो all the very best to all of you to make good money this week. Thank you so much, bye, see you.